सबसे पहले अगर आपके पास samsung का कोई भी स्मार्टफोन है ना, pattern lock, password lock, pin lock अगर आप लगा के भूल जाते हैं ना, सबसे पहले इस कोड को ध्यान से देखिए, आपको डायल करना है इमरजेंसी कॉल में। उसके बाद यहाँ पर वॉल्यूम प्लस बटन आपको प्रेस करके रखना है और यहाँ पर देखिए आपका हार्ड रीसेट पूरी तरह से हो जाएगा और आपका पैटर्न पासवर्ड पिन हंड्रेड परसेंट घर बैठे बिना कंप्यूटर का अनलॉक हो जाएगा। हेलो फ्रेंड, आज हम लोग बात करेंगे ऑल samsung का स्मार्टफोन के बारे में। अगर आपके पास samsung का कोई भी स्मार्टफोन है ना, पैटर्न लॉक हो या पासवर्ड लॉक हो या पिन लॉक हो, अगर आप लगा के भूल जाते हैं ना वन कोड में, जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर वन कोड में आपका स्मार्टफोन को फ्री में यहाँ पर लाइव प्रूफ अनलॉक करके दिखाने वाला है। साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पर आपका जो samsung का स्मार्टफोन है, यहाँ पर आपको कोई कंप्यूटर नहीं चाहिए, बिना कंप्यूटर का आपका स्मार्टफोन फ्री में अनलॉक हो जाएगा। तो चलिए आपको लाइव प्रूफ करके दिखाते हैं, आपको स्टेप बाय स्टेप फॉलो करना है। कोई भी samsung का स्मार्टफोन है, आप pattern lock, password lock, pin lock free में घर बैठे बिना कंप्यूटर का आप उसको अनलॉक कर सकते हैं। कुछ नहीं करना है, सिंपल तरीके से यहाँ पर एक कोड बताएंगे ऑफलाइन मोड का, ध्यान से इस कोड को देखना है, आपको डायल करना है और आपका स्मार्टफोन फ्री में अनलॉक हो जाएगा। लाइव प्रूफ करके दिखाते हैं, वीडियो को कहीं भी स्किप करके मत देखिए, नहीं तो आपका स्मार्टफोन अनलॉक नहीं होगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले देखिए, अगर यहाँ पर ज़्यादा आप रॉन्ग पासवर्ड डालते हैं तो आपको टाइमिंग का ऑप्शन मिलेगा, लेकिन आपका स्मार्टफोन अनलॉक नहीं होगा। अगर आप यूट्यूब में वीडियो देख रहे हैं ना, सिंपल तरीके से हार्ड रीसेट मोड में लेकर जा रहे हैं ना, तो आपका हार्ड रीसेट नहीं होगा। और सबसे ज़्यादा यहाँ पर आपका अगर पावर ऑफ करते हैं तो सबसे पहले आपका यहाँ पर पावर ऑफ भी नहीं होगा। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर आपका कोई भी samsung का स्मार्टफोन ना पावर ऑफ नहीं होगा। अब यहाँ पर आपको करना क्या है, अगर आप यूट्यूब में वीडियो देख रहे हैं, हार्ड रीसेट मोड में लेकर जा रहा है, लेकिन आपका हार्ड रीसेट नहीं हो रहा है, ये चीज़ बहुत सारा कमेंट आ रहा था हम लोगों के पास, तो इसीलिए इस वीडियो को बना रहे हैं। तो सबसे पहले आपको पूरा वीडियो कंप्लीट देखना है। करना क्या है, सिंपल तरीके से अगर आप हार्ड रीसेट करते हैं, जैसे कि यहाँ पर वॉल्यूम डाउन बटन एंड आपका ऑन अप बटन, ये दोनों बटन आपको प्रेस करके रखना है। जैसे आप प्रेस करते हैं ना, तो यहाँ पर देखिए थोड़ा सा वेट करना है, उसके बाद यहाँ पर आपका पावर ऑफ हो जाएगा। पावर ऑफ हो जाने के बाद वॉल्यूम डाउन बटन आपको छोड़ देना है और आपको वॉल्यूम प्लस बटन प्रेस करके रखना है। अब देखिए यहाँ पर वॉल्यूम प्लस एंड आपका ऑन अप बटन प्रेस करके रखना है। samsung Samsung Galaxy आ गया, ऑन अप बटन छोड़ देना है, वॉल्यूम प्लस बटन आपको प्रेस करके रखना है। अब यहाँ पर देखिए क्या प्रॉब्लम आ रहा है। सिंपल तरीके से अगर आप यूट्यूब में वीडियो देख के हार्ड रीसेट मोड में लेकर जा रहे हैं, तो पहली बात यहाँ पर आपका हार्ड रीसेट नहीं हो रहा है, ये बहुत ज़्यादा कंप्लेन, बहुत ज़्यादा हम लोग का कमेंट आ रहा था। अब यहाँ पर करना क्या है, देखिए samsung Galaxy आ गया, यहाँ पर देखिए हम लोग का हार्ड रीसेट नहीं हो रहा है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर हार्ड रीसेट वाला ऑप्शन बिल्कुल ही नहीं आ रहा है। अब यहाँ पर इस प्रॉब्लम, ऐसा प्रॉब्लम आ रहा है ना, तो इस प्रॉब्लम का आप हंड्रेड परसेंट बिना कंप्यूटर का घर बैठे फिक्स कर सकते हैं। कैसे करना है चलिए आपको दिखाते हैं। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर ऑफलाइन मोड का ओनली वन कोड को यूज करना है और आपका स्मार्टफोन अनलॉक हो जाएगा। आपको यहाँ पर लाइव प्रूफ करके दिखाते हैं। तो चलिए थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड करते हैं, वीडियो को आप कहीं भी स्किप मत कीजिए। चलिए थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड कर दिए। यहाँ पर देखिए हम लोग का हैंडसेट दोबारा से ओपन हो गया। ये देखिए पिन लॉक लगा हुआ है, यहाँ पर हैंडसेट हम लोग का अनलॉक नहीं हुआ, ठीक है। चलिए आपको बताते हैं और करना क्या है। अब देखिए सबसे पहले कोई भी सैमसंग का स्मार्टफोन है ना आपके पास, आपको यहाँ पर एक ऑप्शन शो करेगा। क्या ऑप्शन शो करेगा, यहाँ पर देखिए आपको क्या ऑप्शन शो करता है। हर कोई भी सैमसंग का स्मार्टफोन है, आपको यहाँ पर एक ऑप्शन शो करता है, उस ऑप्शन में आपको क्लिक करना है। क्या ऑप्शन शो करेगा, इमरजेंसी कॉल। देखिए कुछ इस तरह से एक ऑप्शन मिल रहा होगा, इमरजेंसी कॉल में सेलेक्ट कर दीजिए। जैसे आप सेलेक्ट करते हैं कुछ इस तरह से इमरजेंसी कॉल आपका ऊपर में आपका लिखा रहेगा और आपका इमरजेंसी कॉल इस तरह से ओपन हो जाएगा। जैसे ही आपका यहाँ पर इमरजेंसी कॉल ओपन हो जाता है ना, अब यहाँ पर थोड़ा सा बात को ध्यान देना है, वीडियो को स्किप मत कीजिए, कहीं भी मत स्किप कीजिए, ठीक है, नहीं तो आपका स्मार्टफोन अनलॉक नहीं होगा। अब यहाँ पर देखिए करना क्या है, सबसे पहले ऑफलाइन मोड का ये पहला कोड को आपको यूज करना है। उसके बाद आपको बताएंगे सेकंड में आपको क्या करना है, ठीक है। चलिए सबसे ध्यान से देखिए और इस कोड को आपको डायल कर देना है इमरजेंसी कॉल में। जैसे इस कोड को डायल कर देते हैं ना, डायल करने के बाद ये पूरी तरह से हंड्रेड परसेंट वर्किंग कोड है। ध्यान से इस कोड को देखना और आपको डायल करना है इमरजेंसी कॉल में। इमरजेंसी कॉल में डायल करने के बाद अब यहाँ पर देखिए आपको करना क्या है। देखिए यहाँ पर आपको ज़्यादा कुछ करना नहीं है, सिंपल तरीके से इमरजेंसी कॉल में आना है, इस कोड को आपको ध्यान से देख लेना है और आपको डायल कर देना है। यहाँ पर आपको डायल करना है star hash zero nine three star zero zero one hash. यहाँ पर यही सेम कोड को यहाँ पर देख के आपको डायल करना है। डायल करने के बाद आपको एक ऑप्शन मिलेगा नीचे में देखिए कॉलिंग का, कुछ इस तरह से। अब यहाँ पर क्या करना है, वन टाइम यहाँ पर कॉलिंग करना है। तो चलिए कॉलिंग करके आपको दिखाते हैं। ओनली वन टाइम यहाँ पर कॉलिंग वाला ऑप्शन में सेलेक्ट करना है, वन टाइम कॉलिंग करना है। जैसे कॉलिंग वाला ऑप्शन में सेलेक्ट करते हैं कुछ इस तरह से एक ऑप्शन देखने को यहाँ पर मिल जाएगा। अब यहाँ पर आपका जो कोड रहेगा ना ऊपर में, वो पूरी तरह से यहाँ से हट जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर कुछ नहीं करना है, पहले आपको कोड को यूज कर लेना है। सक्सेसफुल हो गया कोड। अब क्या करना है, बैक आना है, बैक आ जाना है पूरी तरह से। बैक आ जाने के बाद यहाँ पर सेकंड आपको अप्लाई करना है। आपको क्या करना है अप्लाई, चलिए आपको दिखाते हैं। अब यहाँ पर रॉन्ग पासवर्ड या पैटर्न डालते हैं तो आपको टाइमिंग का ऑप्शन मिलेगा, आपका स्मार्टफोन अनलॉक नहीं होगा। अब यहाँ पर सेकंड आपको क्या करना है, अगर आपके पास एक चार्जिंग केबल लेना है, चलिए आपको दिखाते हैं। सबसे पहले कोई भी सैमसंग का स्मार्टफोन है, कोड को यूज कीजिए। सेकंड में एक आपको चार्जिंग केबल लेना है, ठीक है। आपको यहाँ पर चार्जिंग केबल को कनेक्ट करना है। चलिए आपको चार्जिंग केबल को कनेक्ट करके उसके बाद आपको बताते हैं आगे करना क्या है। तो सबसे पहले चार्जिंग केबल को यहाँ पर कनेक्ट करना है। चलिए चार्जिंग केबल को यहाँ पर कनेक्ट करते हैं, उसके बाद आपको बताते हैं आगे करना क्या है, ठीक है। चलिए सबसे पहले कनेक्ट करते हैं। चार्जिंग केबल कनेक्ट कर दिए। अब देखिए यहाँ पर चार्जिंग लेना स्टार्ट हो गया, थोड़ा सा वेट कर लेना है। अब यहाँ पर आपको हार्ड रीसेट मोड में लेकर चलना है। तो सबसे पहले आपको करना है कोड को यूज ऑफलाइन मोड का, उसके बाद सेकंड में आपको चार्जिंग केबल को यहाँ पर आपको डाल देना है। बस यहाँ पर दो ही काम आपको करना है, ठीक है। दो काम करने के बाद अब यहाँ पर पावर ऑफ करना है। पावर ऑफ तो आपका स्मार्टफोन होगा नहीं, क्या करना है, वॉल्यूम डाउन बटन एंड आपका ऑन अप बटन, ये दोनों बटन को एक साथ प्रेस करना है। जैसे आप प्रेस करते हैं, चलिए प्रेस करके दिखाते हैं। जैसे प्रेस करते हैं कुछ इस तरह से ऑप्शन शो करेगा, थोड़ा सा वेट करना है। जैसे आपका स्मार्टफोन पावर ऑफ हो जाता है ना, वॉल्यूम डाउन बटन छोड़ देना है और वॉल्यूम प्लस बटन आपको प्रेस कर लेना है। चलिए अब थोड़ा सा वेट करते हैं। अब यहाँ पर देखिए on off button and volume plus button आपको प्रेस करके रखना है कुछ सेकंड के लिए।
जैसे यहाँ पर आपका samsung का ऑप्शन मिल जाएगा, samsung Samsung Galaxy का, देखिए samsung का ऑप्शन आ गया, Samsung Galaxy आ गया। अब यहाँ पर आपका ऑन ऑफ बटन छोड़ देना है, वॉल्यूम प्लस बटन आपको प्रेस करके रखना है। जैसे आप प्रेस करके रखते हैं थोड़ा सा वेट कर लेना है। यहाँ पर देखिए आपका हार्ड रीसेट वाला ऑप्शन पूरी तरह से खुल के आ जाएगा कुछ इस तरह से। तो पहले हम लोग यहाँ पर वर्क नहीं कर रहा था, आपको ज़्यादा कुछ करना नहीं है, सिंपल तरीके से कोड को अप्लाई करना है। सेकेंड में आपको चार्जिंग केबल एक लगा लेना है, बस यहाँ पर दो ही काम आपको करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको कुछ करना नहीं है, सिंपल तरीके से स्क्रॉल डाउन करते हुए नीचे लेकर आना है। यहाँ पर एक ऑप्शन आपको शो करेगा वाइप डाटा फैक्ट्री रीसेट, तो वाइप डाटा फैक्ट्री रीसेट में सेलेक्ट करना है। चलिए आपको सेलेक्ट करके दिखा देते हैं। वाइप डाटा फैक्ट्री रीसेट में जैसे सेलेक्ट करते हैं यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिलेगा, cancel and factory data reset. तो सिंपल तरीके से यहाँ पर फैक्ट्री डाटा रीसेट में दो नंबर में सेलेक्ट करना है। चलिए आपको सेलेक्ट करके दिखा देते हैं। तो यहाँ पर वॉल्यूम डाउन बटन प्रेस करना है, ऑन ऑफ बटन प्रेस कर देना है। ये देखिए यहाँ पर हम लोग का पूरी तरह से फुल फॉर्मेट हो चुका है। नीचे में देखिए वाइप डाटा कंप्लीट हो चुका है, हंड्रेड परसेंट पूरी तरह से हम लोग का सक्सेसफुल हो चुका है। और यहाँ पर आपको और कुछ करना नहीं है, सिंपल तरीके से ऊपर में आपको रिबूट सिस्टम नाव का ऑप्शन शो कर ना, यहाँ पर आपको सेलेक्ट कर देना है। जैसे आप सेलेक्ट कर देते हैं उसके बाद यहाँ पर चार से पाँच मिनट आपको वेट करना है। उसके बाद आपका एफ आर पी ऑप्शन खुल के आ जाएगा। तो एफ आर पी के लिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो बना, बनाएंगे, आपको कमेंट करके बताना है। और यहाँ पर हम लोग का हंड्रेड परसेंट पूरी तरह से pattern pin password hundred percent unlock हो चुका है, वो भी विदाउट कंप्यूटर, बिना कंप्यूटर का आपका password and pattern lock remove हो जाएगा। वीडियो अगर अच्छा लगे लाइक कीजिए, कुछ प्रॉब्लम आ रहा है कमेंट करके बताइए, नेक्स्ट वीडियो उसी में बनाएंगे।